नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel firstinvestment. दोस्तों आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं जिस पे प्रोबेबली अगर मैं वीडियोस देखूं तो बहुत ज़्यादा बनी हुई है, बहुत ज़्यादा यूट्यूब पे वीडियोस बनी हुई है। अगर आप वो एक लाइन सर्च करेंगे एंड मैं जब उस वीडियो का आज मेरे पास एक नोटिफिकेशन आया एंड एक चैनल का आया था कि ये वीडियो बनी हुई थी एंड जो भी हमारे यूट्यूब पे शो करती रहती हैं वीडियोस उसमें से एक आया था कि Stock Market Crash की ये वीडियो है। सो मैंने क्लिक करके देखा था एंड जब मैंने क्लिक करके देखा तो मैंने जब टाइम देखा उस टाइम को हुए हुए दो महीने हो चुके हैं, शायद अक्टूबर में वो वीडियो बनी थी एंड था stock market biggest crash bubble, stock market bubble, अपनी सारी पोजीशंस को एग्जिट करिए, ये हो रहा है वो हो रहा है। एंड आप देख सकते हैं कि जब मैंने उसके बाद अपने चार्ट्स पे जाके देखा कि यार अक्टूबर पे करेक्शन आया, अक्टूबर से बेसिकली दो महीने हो चुके हैं, दो महीने में क्या मार्केट थोड़ी सी भी गिरी? आप खुद देख सकते हैं मार्केट ने अक्टूबर से रैली जो स्टार्ट करी है किस तरीके से करी है, ठीक है। तो मैं जब वीडियोस चेक कर रहा था, देखिए मैं आप लोगों को लेकर जाता हूं, आप ध्यान से देखिएगा, ये यूट्यूब ओपन है एंड यूट्यूब पे मैंने सर्च करा है Stock Market Crash 2020। आप वीडियोस देखिएगा एंड टाइम को ध्यान से देखिएगा। वन मंथ हुआ है, सॉरी अगर आप लोगों का यहाँ पर फेस शो कर रहा है, ठीक है, मैं आप लोगों को उस, उस बेसिस पे नहीं ले रहा हूँ, मैं सिर्फ बता रहा हूँ। वन मंथ पे एक वीडियो आई थी will stock market crash in 2020 biggest crash, ठीक है, इस पे भी वही बात हुई थी। अपकमिंग Stock Market Crash छः महीने पुरानी बात है, छः महीने में मार्केट पे अगर आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से क्या Crash आया है। बहुत बड़ा Crash अभी हम लोगों को देखने को मिल रहा है। देखिए आप क्या हो रहा है, how the stock market will crash will happen. देखिए Stock Market Crash 2020 क्राइसिस, दो महीने almost 54,000 people, 74,000 people, 4,27,000 people are watching these videos. आप यहां देख सकते हैं, देखिए कितनी वीडियोस हैं, मैं स्क्रॉल करते रह जाऊंगा, आप यहां देख सकते हैं। देखिए कितनी ज्यादा वीडियोस हैं मार्केट पे, ठीक है, ये देखते रहिए, वीडियोस नहीं खत्म हो रही है। आप देख सकते हैं Stock Market Crash 2020, और ये सब पांच महीने के अंदर अंदर की वीडियोस हैं, ठीक है, सारी पांच महीने के अंदर अंदर की वीडियोस हैं गाइस। अब पांच महीने में अगर आप देखेंगे कि मार्केट ने कैसा करा है तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि मार्केट ने कितना बढ़िया पांच महीने के अंदर रिटर्न दिया है, ठीक है। मैं देख रहा हूं कि सब सारी वीडियोस में एग्जैक्ट सारी वीडियोस पे बस एक ही चीज कॉमन है, ठीक है। ये वीडियोस मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूं जिनको technical analysis से प्यार है, जो चार्ट्स को देखना पसंद करते हैं।
मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये उन लोगों के लिए ही मैं बना रहा हूँ क्योंकि मैं अपने फंडामेंटल्स इन सारी चीज़ों पे भरोसा ज़्यादा नहीं करता। बहुत लॉन्ग टर्म की बात है, हम लोग अभी करंट सिनेरियो में जी रहे हैं, हमें अभी की बात करनी होती है, ठीक है। फ्यूचर में एक महीने बाद, छः महीने बाद, एक साल बाद क्या होगा, ये हो सकता है, उसकी तैयारी हम अभी से क्यों करें? अभी जो चल रहा है उसकी तैयारी ना करें, उस पर हम लोग अपना एक्शन ना लें और फ्यूचर के बारे में ज़्यादा दूर के बारे में सोचते रहें, ठीक है। तो इस वजह से अगर इन लोगों के बात सुन के, ठीक है, अगर इन लोगों की बात सुन के अच्छा खासा इन लोगों ने पैसा मार्केट से हटाया होगा या इन्वेस्ट नहीं करा होगा, बात मैं ये मान के चल रहा हूँ कि शॉर्ट कर दिया हो या फिर मार्केट पे पैसा ही नहीं लगाया हो, उनकी बात सुन के कि crash आ सकता है, crash आ सकता है, तो आप देख सकते हो कि आपने बहुत ज़्यादा मनी को गवाया है। आपने इन्वेस्ट नहीं करा तो आपकी जेब से पैसा भी नहीं गया, बट अगर आप इन्वेस्ट करते तो आपके पास कुछ आता। ये आपको पता था कि हो सकता है, बट तब भी आपने नहीं लगाया, उसे भी मनी गंवाना ही कहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, अपनी टेक्निकल एनालिसिस चार्ट्स की भाषा में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से मार्केट गिर सकती है और क्या मार्केट गिरेगी भी, ठीक है। ये तीन महीने का जो पाँच महीने की वीडियोस में हम लोग सुनते हुए आ रहे हैं कि crash crash crash, कब आएगा ये crash? अगर एक साल बाद आना है तो भाई मैं अभी प्रिडिक्ट कर देता हूँ, आने वाले दस साल में एक crash आने वाला है, ठीक है। अभी पैसा हटाना शुरू कर दो आप लोग। इस तरीके से काम नहीं होता, करंट सिनेरियो में जियो, चार्ट्स पे भरोसा रखो। मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगा कि किस तरीके से क्या हो रहा है, ठीक है। यूएस की भी बात कर लेंगे, ठीक है, और यहाँ पर निफ्टी, बैंक निफ्टी की बात कर लेंगे, कंपैरिजन भी कर लेंगे, ठीक है। या मैं मंथली चार्ट्स पे ही भरोसा कर रहा हूँ, मंथली चार्ट्स पे चलते हैं, ठीक है। बिल्कुल सिंपल एनालिसिस है, आप लोगों को भी आ जाएगी। हमें नहीं पता कि अगर इंटरेस्ट रेट गिर रहे हैं तो मार्केट में बबल क्रिएट हो रहा है, यूएस वाले पैसा छाप रहे हैं तो उसकी वजह से प्रिंट कर रहे हैं तो उसकी वजह से नीचे आ रहा है। भाई कोरोना वायरस की वजह से जो पैंडेमिक आया था, इसकी वजह से पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड पे हम लोगों ने देखा था कि बहुत दबाव था, ठीक है। यहाँ पर हम लोग देख रहे थे कोई भी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, कोई भी सेक्टर पे काम नहीं हो रहा था, ना इनफ्लो आउटफ्लो हो रहा था कैश का। उन लोगों को सर्वाइव करने के लिए कुछ करना पड़ेगा। अब ये चीज़ अगर पहले होती थी, जब मार्केट हमारी कंट्री स्टेबल होती थी, तब वो प्रिंट करते थे, तब लो इंटरेस्ट रेट होता था, हम लोग समझ भी सकते थे। मुझे जितना नॉलेज है मैं उतना आपके साथ फंडामेंटली या इकोनॉमिकली शेयर कर रहा हूँ, टेक्निकल्स पे मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। मार्केट को रिवाइव करने के लिए उन्हें प्रिंट भी करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर फ्लो लेकर आना है, सबकी जॉब्स चली गई है, उनके पास कैश नहीं है, मार्केट पे फ्लो कैसे आएगा इकोनॉमी में पैसों का, तो उसके लिए वो लोग प्रिंट कर रहे हैं और इंटरेस्ट रेट कम कर रहे हैं कि आप लोग लोन लो स्पेंडिंग करो, ठीक है। इससे बबल क्रिएट होने का सिनेरियो नहीं है, सारे पॉइंट्स को समझना, ये मैं अपनी बस नॉलेज शेयर कर रहा हूँ जितना मुझे पता है, ठीक है। तो यहाँ पर जब मार्केट रिकवर हो रही है, जब हल्के हल्के वैक्सीन आ रही हैं, ये सारी चीज़ें आ रही हैं, तब आप लोग बोल रहे हो कि crash आने वाला है, निकलो।
और जब आ रहा था तब आप लोग बोल रहे थे बाय करो बाय करो, जब इतने ज़्यादा केसेस आ रहे थे और ये सारी चीज़ें थी तो आप बोल रहे थे बाय करो, और जब अच्छा हो रहा है तब आप बोल रहे हो निकलो। ऐसा नहीं होता, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को मंथली चार्ट्स पे लेकर चलता हूँ, सिंपल एनालिसिस करूंगा मैं, दो दो तीन ट्रेंड लाइंस बनाऊंगा, उसके बेसिस पे हम लोग बात करेंगे, ठीक है। या जस्ट वेट अ सेकेंड, ठीक है, मैं इसको नीचे ले आता हूँ। या यस, इस तरीके से हम लोग मार्केट पे बात करेंगे कि Crash किसे कहते हैं। देखिए 2008 पे जो Crash आया था वो आया था अराउंड 20% तक का, ठीक है। और उसके बाद हम लोगों ने क्या देखा था, उसके बाद हम लोगों ने देखा कि अभी जो ट्वेंटी, ट्वेंटी पे जो Crash आया था वो आया था ऑलमोस्ट 38-40% तक का Crash, ठीक है। मैं हाँ मैं मान के चल रहा हूँ अगर 20% तक एक चीज़ गिर जाती है तो वहाँ पर एक वो एक Crash माना जाता है, ठीक है। बट ये नहीं कि अगर एक स्टॉक 100% बढ़ा है उसके बाद वो 20% गिर रहा है तो उसे Crash नहीं कहते, उसे retracement कहते हैं। इस बात को आप लोग ध्यान से समझेगा। अगर एक चीज एक रुपए से 100 रुपए हो जाती है तो हम उसे एक अपमूव तो कहते हैं, बट जब वो 100 रुपए से 80 रुपए आ जाती है, 70 रुपए आ जाती है, तो हम लोग उसे बोल देते हैं ये पर्टिकुलर Stock Crash कर चुका है। पता नहीं, I don't know कि ये क्या टर्मिनोलॉजी है, ये, ये सारी चीजें, ऐसा कुछ नहीं है। एक चीज अगर 100% बढ़ के 20% गिर रही है, 25% गिर रही है, तो हम उसे Crash नहीं retracement मानेंगे, ठीक है। अगर वो नीचे गिरती रहती है तो यस वी कैन से कि हाँ वो Crash है, बट अगर वहां से रिकवर हो जाती है जब तक 25% गिर रही है, हम लोग उसे retracement का नाम देंगे, ठीक है। इस हल्के हल्के पॉइंट्स पे अगर आप लोग कंफ्यूज हो गए तो मार्केट पे आप लोगों को सस्टेन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है बट ध्यान से देखिएगा, इंटरेस्टिंग टॉपिक है और आपके पैसों का सवाल है, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूं, ठीक है। देखिए सिंपल सी एनालिसिस करते हैं। यहां पर मैंने ये चार्ट्स ओपन करे हुए हैं, ठीक है। मैं दो ट्रेंड लाइंस बनाने वाला हूं, एक बॉटम से ट्रेंड लाइन, ठीक है, या एंड एक टॉप की ट्रेंड लाइन में बना रहा हूं। आप देख सकते हैं सबसे पहली चीज आप लोगों को क्या पता होनी चाहिए, सिंपल technical analysis आपको पता होना चाहिए। ये जो पर्टिकुलर रेंज में काम कर रहा है कि हायर हाइज हायर लोज बना रहा है, ठीक है, higher highs and higher lows बना रहा है। पॉइंट को समझिएगा, मंथली चार्ट है। अब 6 महीने पहले जिसने वीडियो बनाई थी तो उसके लिए 6 कैंडल हो गई है मंथली चार्ट्स की, और 6 कैंडल बहुत ज्यादा बड़ी मूवमेंट दे देती है, ठीक है। जिसने 2-3 महीने पहले, पहले बनाई थी, 3 महीने बहुत ज्यादा होते हैं अगर आप मार्केट को समझो तो, ठीक है। आप देखिएगा कि अभी तक एक भी हायर हाई हायर लो में क्या एक बार भी किसी भी जो लो की कैंडल्स हैं, जो ट्रेंड लाइन में जो लो में काम कर रही है, प्रीवियस लो को ब्रेक करा है, इस बात को ध्यान से देखिए, ठीक है। यहां पर हम लोग आ गए हैं चार्ट्स पे।
ठीक है, यस, मैं ये ओपन कर रहा हूं आप लोगों के लिए एंड इसके बेसिस पे मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। या आप देखिएगा ये बॉटम है, ये फर्स्ट बॉटम बना, ठीक है, सॉरी, या ये फर्स्ट बॉटम बना। इस फर्स्ट बॉटम के बाद हम लोग क्या देख रहे हैं कि नेक्स्ट बॉटम जो बना है वो किधर बना है, ठीक है। Just wait a second, yes, so ये फर्स्ट बॉटम बना था एंड इस फर्स्ट बॉटम के बाद हम लोगों ने क्या देखा, सेकंड बॉटम बना है इधर। क्या सेकंड बॉटम ऊपर बना है? यस, ऑफ कोर्स ऊपर बना है सेकंड बॉटम, ठीक है। आप यहां देख सकते हैं एक अपमूव है, थर्ड बॉटम बना है एग्जैक्ट इधर। तो हम लोगों ने देखा थर्ड बॉटम ने अपने प्रीवियस बॉटम को ब्रेक नहीं करा, ध्यान से सुनेगा। उसके बाद नेक्स्ट बॉटम बना इधर और उसके अलावा जो बॉटम बना था वो ये था। क्या अपने इस बॉटम को ब्रेक करा? नहीं करा, हाइस पे ही ट्रेड कर रहा है। अब ये बॉटम था, उसके बाद कौन सा बॉटम बना? ये बॉटम बना। इस बॉटम पे हम लोगों ने क्या देखा, एक डबल बॉटम मान लीजिए, और पर प्रोबेबली अगर मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूं, एक हॉरिजॉन्टल लाइन आप लोगों के लिए ड्रॉ करता हूं, तो आप लोगों को दिखेगा अच्छे से, ठीक है। या ये लाइन बनाई है, ये हमारा बॉटम था एंड नेक्स्ट बॉटम ये था। क्या हमारे प्रीवियस बॉटम को इसने ब्रेक करा? नहीं करा। Market is trading in a higher highs and higher lows. जब market higher highs higher lows पे ट्रेड करती है तो कभी भी बिलो वाली ट्रेंड लाइन पे आती है, मतलब इन द सेंस कभी भी इस बिलो वाली ट्रेंड लाइन पे आती है, you have to go for a buy. Higher side की ट्रेंड लाइन पे आती है, you have to go for a short, but after many many confirmations, because जब एक हायर हाई में ट्रेड कर रही है द चांसेस आर हाई कि ये हायर हाई को ब्रेक कर सकती है, but chances are very low कि ये नीचे की तरफ ब्रेक करेगी, ठीक है। तो यहां पर हमें हायर हाइज पे कंफर्मेशन के लिए वेट करना पड़ता है अच्छे से, मतलब मल्टीपल कंफर्मेशन के लिए। एंड यहां पर हम लोग एक कंफर्मेशन पे भी बाय इनिशिएट कर सकते हैं, ठीक है। इन एक कंफर्मेशन पे हम लोग बाय इनिशिएट कर सकते हैं। अब हायर हाइज का हम लोगों ने क्या देखा, एक ट्रेंड लाइन जो एक हायर चैनल के अंदर काम कर रही है उसका ब्रेकआउट दिया था इसने नवंबर में। आप देख सकते हैं, just let me zoom this particular chart. Yes, मैं यहां पर आ गया हूं, ठीक है। आप यस इधर देखिएगा, इस पर्टिकुलर जो स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी है ये थी नवंबर की। नवंबर पे हम लोगों ने देखा एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ ब्रेकआउट आया। ब्रेकआउट आने के बाद एग्जैक्ट उसी लेवल से हमने देखा दिसंबर में एक गैप अप ओपनिंग हुई, कंफर्मेशन मिला गैप अप, एक पर्टिकुलर चैनल या एक रेंज को ब्रेकआउट दे रहा है, वो भी एक हम लोग देख रहे हैं गैप के साथ, सो इट्स बेसिकली अच्छा कंफर्मेशन, ठीक है। सो यहां पर आप देख सकते हैं एक छोटे से गैप के साथ ब्रेकआउट दिया और अभी भी हायर लेवल्स पे ही सस्टेन कर रहा है, as you can see it here, higher levels पे सस्टेन कर रहा है, ठीक है। सो यहां पर ब्रेकआउट हो चुका है, ब्रेकआउट का कंफर्मेशन मिल चुका है, yes we can go for a buy, हमारे लिए बाय है। अगर ये दोबारा रीटेस्ट करता है तो रीटेस्ट किस लेवल पे करेगा, ये रीटेस्ट कर सकता है 12,800 में, ठीक है। तो 12,000 अगर 800 में भी ये रीटेस्ट करता है, 13,000 में करता है, मैं मान के चल लेता हूं, ठीक है, तो वो हमारे लिए करेक्शन नहीं हुआ, ठीक है, वो हमारे लिए करेक्शन नहीं हुआ, वो हमारे लिए रीटेस्ट हुआ। इस पॉइंट को समझा करो, क्यों? अगर ये यहां से 13,500 से 13,000 आ जाएगा ना, तो वो वीडियोस जो जिन लोगों ने बना रखी है 6-6 महीने पुरानी, 3-3 महीने पुरानी, वो ये बात बोलेंगे कहा था ना हमने करेक्शन आने वाला है, आ गया ना। तो इनसे आप मतलब सिर्फ लॉजिक को समझो, ठीक है, बातों को मत समझो। यहां पर मैं लॉजिक आपको बता रहा हूं, ठीक है, बिल्कुल कंफर्मेशन वाला लॉजिक बता रहा हूं, आप ऐसा समझ लो जैसे चार्ट्स में कंफर्मेशन चाहिए होता है, यहां कंफर्मेशन के साथ बता रहा हूं, ठीक है। अगर ये नीचे आता है 12,800, 12,900, तो वो एक रीटेस्ट के लिए भी आ सकता है, ठीक है। और यहां से अपने बॉटम से ये कितने परसेंट की मूवमेंट दे चुका है, ये जो इसने बॉटम बनाया था इससे कितने परसेंट की मूवमेंट दे चुका है, अगर मैं पता लगाऊं, ठीक है। यहां पर हम लोगों ने बाय इनिशिएट करा, ठीक है, फॉर एग्जांपल, उससे ये ऑलमोस्ट, सॉरी, ये दे चुका है ऑलमोस्ट 80% का return. As you can see it here, almost 80% का ये रिटर्न दे चुका है, ठीक है। 7489 से या 7550 से ये ऊपर बढ़ना शुरू करा था एंड बढ़ते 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 ये ऑलमोस्ट 80% दे चुका है। जब एक चीज, मैंने अभी आपको शुरुआत में बताई, एक चीज जब एक रुपए से 100 रुपए हो जाए, उसके बाद वो 100 से 70 भी हो जाएगी ना, तो उसे हम लोग कहेंगे नहीं कि वहां पर एक, हम लोग देख रहे हैं कि यहां पर एक Crash आ गया। It's not a crash, it's a retracement. Fibonacci अगर आप लोगों को पता होगा तो आपको पता चल जाएगा कि फिबोनाची के हिसाब से वो एक retracement है, ठीक है। इस बात को समझिए। अब गिरावट कितनी की आई, इस पॉइंट को भी चलो देख लेते हैं। Fall कितने का आया? Fall आया ऑलमोस्ट, इस पॉइंट से Fall आया तो Fall हम लोगों ने देखा ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 39% का, 39% का एक हम लोगों ने Crash देखा। एंड एग्जैक्ट उस लेवल से हम लोगों ने क्या देखा, एक वी शेप रिकवरी आई है। वी शेप रिकवरी, वर्ड्स को ध्यान से सुनेगा, वी शेप रिकवरी आई है एंड उसका दुगना, जितना Crash आया था उसका दुगना वो रिकवर भी कर चुका है, ठीक है। आप पॉइंट को समझ रहे हो? इससे एक चीज पता चली है, अगर बुरी खबर आती है, अगर बुरी खबर आती है तो शेयर बाजार गिरेगा, जितना परसेंट गिरना हो गिरेगा, बट जब वो बुरी खबर डिसॉल्व होगी और जब उसके बेसिस पे हम लोग देखेंगे कि वो अच्छी खबरों में कन्वर्ट हो रही है, तो इतनी बात भी समझ लेना कि वो वहां से दुगना रिटर्न भी दे सकता है, ठीक है। तो यही बोला जाता है गिरावट में खरीदो, गिरावट पे खरीदो, ठीक है। इसका ये मतलब होता है, इस गिरावट पे खरीदा होता तो आप अभी तक भाई जितना गिरा नहीं है उससे दो गुना आप कमा चुके होते हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट को समझिए। अब मैंने अभी आपसे एक बात बोली कि इस वर्ड को याद रखना, वी शेप रिकवरी।
अभी आप गूगल पे जाइए एंड गूगल पे टाइप करिए वी शेप पैटर्न, ठीक है, V shape pattern in technical analysis. अब यही सर्च करिएगा। जब आप सर्च करेंगे आपको पता चलेगा कि वो पैटर्न किस तरीके से काम करता है, जब ब्रेकआउट देता है क्या टारगेट्स होते हैं एंड कहां तक जाने की पॉसिबिलिटीज होती है। आप लोगों को पता होगा कि वी शेप रिकवरी एक हम लोगों ने रिलायंस इंडस्ट्रीज के अंदर भी देखी थी, उसका भी एक बार मैं चार्ट्स लेकर आपको जाऊंगा, एक बार दिखाऊंगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। वी शेप रिकवरी ये आई है, एग्जैक्ट किस लेवल से आई है, मैं दोनों ट्रेंड लाइंस को हटा रहा हूं अभी, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होते हैं। इस लेवल से एक वी शेप रिकवरी आई है, नीचे आया एंड इस लेवल से हम लोगों ने क्या देखा, एक वी शेप रिकवरी। देखिए ये एक वी शेप रिकवरी है, ठीक है, गॉट इट। अब वी शेप रिकवरी का ब्रेकआउट दे चुका है 12,450 से, 12,450 से एक वी शेप रिकवरी का ब्रेकआउट दे चुका है। अब अगर ये नीचे आता है 12,450 भी मैं मान के चल रहा हूं, अगर ये 12,450 तक आता है, so it's not a correction और it's not a retracement, sorry it's not a crash और not a correction. ये वर्ड्स में कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा, ये वर्ड्स आपका पैसा भी बना सकती है, ये वर्ड्स आपका पैसा गवा सकती है, ठीक है। ये बहुत लोग गलतियां करते होंगे, मैंने बहुत जगह देखा है, मैं नाम नहीं बोलना चाहूंगा। जब भी एक हायर साइड के रेजिस्टेंस को कोई शेयर ब्रेक करता है तो उसे ब्रेकआउट बोला जाता है। जब नीचे वाले सपोर्ट को कोई कैंडल ब्रेक करती है तो उसे ब्रेक डाउन बोला जाता है। बहुत लोग ना जब नीचे ब्रेक करती है तब भी इसे ब्रेकआउट ही बोलते हैं। तो ये एक एक वर्ड ना आपका पैसा भी बना सकती है, गवा सकती है। ये वाले पॉइंट्स मैं आप लोगों को क्लैरिफाई कर रहा हूं कि जब आप मार्केट पे आओ या अगर आप मार्केट पे हो तो ये पॉइंट्स को सुधारो, ठीक है। अब आप देखिए मार्केट ने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद यार एक बार तो रीटेस्ट करता है। आप इसे इंडेक्स की तरफ मत समझो, आप ये मत समझो कि ये निफ्टी है या ये वो चीज है, आप समझो ये एक स्टॉक है, ठीक है। जैसे हम लोग स्टॉक पे पैटर्न्स को देखकर ट्रेड करते हैं, हमें वैसे ही ट्रेड करना है, ठीक है। आप समझो कि ये निफ्टी है, निफ्टी नहीं है, एक पर्टिकुलर स्टॉक है, हम मान के चल लेते हैं एक XYZ है, ठीक है। आप स्टॉक को कैसे ट्रेड करते हो, पैटर्न मिला, हमने देखा वी शेप रिकवरी है, वी शेप रिकवरी के बाद हम लोग क्या देख रहे हैं कि इसने एक ब्रेकआउट दिया, इस लेवल से ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद एक कैंडल ऊपर क्लोज हुई, दूसरी कैंडल ऊपर क्लोज हुई। अब आएगा अगर नीचे और इस लेवल से बाउंस करता है तो यस इट्स अ रीटेस्ट, ये सिर्फ एक रीटेस्ट हुआ है अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस को अब सपोर्ट बना रहा है, ठीक है। इसे हम लोग करेक्शन नहीं retracement बोलेंगे। Got it. वी शेप जब रिकवरी का ब्रेकआउट आता है, इसके जो टारगेट्स होते हैं, सबसे पहला टारगेट तो यही होता है कि जितनी वी शेप बना है, जितना ये रेंज है, एग्जैक्ट उतना रेंज तक जाता है। यस, निफ्टी उतना रेंज तक भी चले जाएगा। मंथली चार्ट है, ये नहीं कि एक दो दिन या एक महीने में चले जाएगा। मंथली चार्ट का समझ लो मतलब कि कम से कम दो तीन एक डेढ़ साल तक चले जाएगा ये स्टॉक, ये इंडेक्स भी, ठीक है। मैं स्टॉक के नाम पे दे रहा हूं, स्टॉक ही जा सकता है, ठीक है। दूसरा टारगेट्स फाइंड करने का क्या तरीका होता है कि हम लोग फिबोनाची एक्सटेंशंस का यूज करते हैं।
जब भी कोई एक चीज अपने लाइफ टाइम हाई पे ट्रेड कर रही होती है, उस लाइफ टाइम हाई को ब्रेक करके, ये लाइफ टाइम हाई था हमारा, इसको ब्रेक करके जब एक चीज ऊपर जाती है, ऊपर जाने के बाद वो क्या होता है कि हम लोगों को पता नहीं होता कि वो कहां तक जा सकता है। तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं एक tool Fibonacci extension, not retracement, extension का। एक्सटेंशन हमें पॉसिबल रिवर्सल्स बताता है। ये वीडियो अगर आप लोग देख रहे हो ना तो यहां तक पूरा ध्यान से सुनना, एक्सटेंशन क्या करता है, क्योंकि आपके आगे आने वाले स्टॉक्स में भी, भी एक चीज काम आ सकती है, ठीक है। एक्सटेंशंस का बहुत ज्यादा यूज होता है। देखिए ये है फिबोनाची एक्सटेंशन। फिबोनाची एक्सटेंशन अभी मैं ड्रॉ करता हूं आप लोगों के लिए। ये देखिए मैंने, मैंने फिबोनाची एक्सटेंशन ड्रॉ कर लिया एंड आप ये देख रहे होंगे कि आप लोगों को यहां पर ऑलरेडी थ्री लाइंस बनी हुई दिख रही होंगी। ये थ्री लाइंस एक पॉसिबल टारगेट है या एक पॉसिबल जगह है जहां से एक शेयर रिवर्स कर सकता है। इस रेंज के अंदर, इस पूरे के पूरे बॉक्स के अंदर कहीं से भी वो शेयर रिवर्स कर सकता है, ठीक है। अब अभी तक वो इस लेवल तक नहीं आए, ये इसका फर्स्ट टारगेट होता है वी शेप रिकवरी का। वी शेप के बाद जब एक ब्रेकआउट दे तो हम लोग समझ लीजिए कि हमारा ये फर्स्ट टारगेट होता है। और ये फर्स्ट टारगेट का लेवल क्या है, 13,700 के आसपास तक का, ठीक है। सेकंड टारगेट की अगर मैं फाइंड करूं तो सेकंड टारगेट आ रहा है ऑलमोस्ट 14,670 का and third target is our 15,600, 15,600, ठीक है। आप देखिए right now this stock is trading at 13,500 और मैं अपनी हर वीडियोस पे जब से बनाना स्टार्ट करा है मैं तब था 13,250 पे और बैंक निफ्टी था 13,160 पे, ठीक है, 140 पे। मैं तब से आप लोगों को कह रहा हूं बाय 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 है, ठीक है। हर डिप में आपको बाय करना है। जब भी मार्केट एक अच्छा खासा आज के दिन बंद हो रही हो, 3 बजे भर के उठा लो मार्केट को, क्योंकि अगले दिन वो मार्केट ऊपर ही जाएगी। वही हुआ था कल के ट्रेडिंग सेशन पे, दिखाऊंगा मैं, चिंता मत करिएगा, ठीक है। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो रही है बट इंटरेस्टिंग भी हो रही है, आप लोगों को फन आना चाहिए इस वीडियो में भी, ठीक है। देखिएगा अब यहां तक पहुंचना है, यहां तक पहुंचना है, यहां तक पहुंचना है, एक वी शेप रिकवरी का टारगेट होता है। It's not a correction कि बहुत ज्यादा ऊपर बढ़ चुका है यार अब तो नीचे आएगा ही आएगा। ये जो आपकी जो ये मेंटालिटी है इसको बदलिए कि बहुत ज्यादा ऊपर बढ़ चुका है अब तो क्रैश आना ही आना है। क्रैश वर्ड हटाइए, क्रैश की जगह यूज करिए retracement, ठीक है। जब एक शेयर नीचे गिरता है उसके बाद वो दोबारा ऊपर जाता है, तो ये जो ऊपर होता है ना इसको हम लोग कहते हैं पुल बैक।
इसको हम लोग क्या कहते हैं? पुल बैक। जब एक शेयर ऊपर से हल्का सा नीचे आ रहा होता है तो इस पोर्शन को हम लोग कहते हैं retracement, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं retracement. ये पॉइंट्स को समझेगा, ठीक है। तो अभी हमारे लिए मार्केट बाय में है, आपको बता चुके हैं। यहां पर अगर डिप देती है 12,400, 12,800 में, तो हमारे लिए बाय है, ठीक है, हमारे लिए बाय है। ये करेक्शन नहीं है, ये retracement है। एक और इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, मैं सारी चीजें हटा देता हूं, मान के चलते हैं मंडे से करेक्शन स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। मंडे से जो आज का, सॉरी, जो आज का टॉप है वो हमारा हाई है, ठीक है। अब यहां से एक हम लोग देख रहे हैं फॉल स्टार्ट होने वाली है, तो फॉल स्टार्ट होने के लिए मैं फिबोनाची एक्सटेंशंस का यूज करूंगा, देखूंगा भाई कितने परसेंट गिर सकता है। तो ये मैंने बॉटम लिया एंड ये मैंने टॉप लिया, क्योंकि यहीं से अब गिरने वाला है। हम लोग अभी एक एग्जम्पशन लगा के चल रहे हैं, आधे लोग सीरियस हो जाएंगे यहां से गिर रहा है क्या करें, सीरियस मत होइएगा, मैं सिर्फ एग्जाम्पल दे रहा हूं, ठीक है। आप देख सकते हैं एग्जैक्ट अगर इस पॉइंट से गिर रहा है तो कहां तक गिर सकता है। मैं इस लाइन को हटा देता हूं, आप लोगों के लिए कंफ्यूजन क्रिएट ना हो जाए। यस, अगर ये गिरता है यहां से तो ये प्रोबेबली यहां तक आ सकता है, ठीक है, वरना यहां तक आ सकता है, वरना यहां तक आ सकता है। अगर ये स्टॉक गिर के यहां तक भी आ जाएगा तो भी मैं इसको crash का नाम नहीं दूंगा, ठीक है, मैं इसको crash का नाम नहीं दूंगा। अगर एक स्टॉक 100 रुपए गया और 100 से 50 आ गया तो मैं उसको करेक्शन का नाम नहीं दूंगा। भाई वो एक रुपए से 100 रुपए तक गया, जब 100 से 50 आ जाता है तो कोई बात नहीं, 50 से नीचे गिरना शुरू करेगा तो मैं कहूंगा हाँ भाई अब यहां पर थोड़ी सी गड़बड़ है, ठीक है। मैं चलिए आप लोगों को सेफ साइड में बता देता हूं, 50 भी छोड़िएगा, 38% तक अगर आता है तो मैं इसे crash का नाम नहीं दूंगा, 38% से नीचे आएगा तो मैं बोलूंगा कि हाँ अब ये पर्टिकुलर स्टॉक ट्रेड करने लायक अभी नहीं बचा, ठीक है, ट्रेड करने लायक मतलब बाय करने लायक नहीं बचा, ठीक है। इसका एग्जाम्पल अगर 38 तक आता है तो कहां तक आ रहा है, 11,200 तक। भाई अभी आप लोग 10,000 10,000 ब्रेक होने की बात कर रहे थे, ब्रेक नहीं होगा, ब्रेक नहीं होगा, 11,000 ब्रेक हो गया। फिर बोल रहे थे 11,000 बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है, वो ब्रेक नहीं होगा। फिर 11,500, 12,000, 12,500, 13,000, 13,500, ये सिर्फ बढ़े जा रहा है। आप समझ रहे हो, हम लोगों को 11,000 में ये लग रहा था कि निफ्टी अब crash कर सकता है, हम लोगों को 12,000 में, 12,500 में लग रहा था, 13,000 में तो हम मान ही गए थे कि अब crash कर सकता है। स्टॉक ऊपर जाए जा रहा है, स्टॉक ऊपर जाए जा रहा है, जब ऊपर जा रहा है तो सिर्फ जाने का फायदा उठाओ। जब तक चार्ट्स पे नहीं दिखेगा कि अब नीचे गिरने का टाइम आ गया तब तक हम लोग नहीं सेल करेंगे इस पे, ठीक है। उसको भी मैं आप लोगों को समझाता हूं अच्छे से, बट एक चीज और पहले बताना चाहता हूं, जरा एक बार कोरिलेशन चेक करिएगा निफ्टी और सेंसेक्स का, ठीक है। निफ्टी और सेंसेक्स का एक बार कोरिलेशन चेक करिएगा, बिल्कुल सिमिलर है, आप कंफ्यूज हो जाएंगे, मतलब आप समझ नहीं पाएंगे कि कौन सा चार्ट्स कौन सा है। देखिए मैं यही सेम चीजें दोबारा बना रहा हूं जो मैंने अभी बनाई थी, ठीक है। दो ट्रेंड लाइंस, यस, ये दो ये मैंने बना रखा है, ये देख सकते हैं ऊपर क्या लिखा हुआ है, ऊपर लिखा हुआ है निफ्टी 50 का इंडेक्स, ठीक है। अब मैं सेंसेक्स का चार्ट्स ओपन कर रहा हूं, सेंसेक्स का देखिएगा, जस्ट वेट अ सेकेंड, या सेंसेक्स आ गया। सेंसेक्स का चार्ट्स देखिएगा, आपको क्या लग रहा है? एग्जैक्ट सिमिलर, एग्जैक्ट सिमिलर है। दो कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है, निफ्टी में भी था। निफ्टी में यहां पर एक बार हम लोगों ने देखा फॉल आया, उसके बाद रिकवरी आई, ये चीज में एग्जैक्ट सेम है। देखिए ये अब आपको क्या दिख रहा है, सेंसेक्स दिख रहा है, ठीक है, बिल्कुल सिमिलर है भाई। सेंसेक्स ऊपर बढ़ रहा है, निफ्टी ऊपर बढ़ रहा है, यही दो मेन इंडेक्स हैं। इस पे अगर हम लोगों को पता चल रहा है कि ब्रेकआउट पे ब्रेकआउट्स दे रहे हैं एंड बहुत अच्छी मूवमेंट दे रहे हैं, why we are not trading in this particular market? हम लोग क्यों बार बार डर बना के बैठे हुए हैं कि अब करेक्शन आएगा, अब करेक्शन आएगा? नहीं आ रहा भाई, जब तक नहीं आ रहा तब तक तो पैसा लगा के कमाओ, ठीक है। आधे लोगों ने वो वीडियोस देख के अच्छा खासा पैसा मार्केट से निकाला होगा और ट्रेड नहीं करा होगा, और अब वो लोग परेशान होंगे यार ये स्टॉक डबल हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ठीक है। मैं दोबारा एक बार निफ्टी के चार्ट्स पे आता हूं और निफ्टी के चार्ट्स पे दोबारा दिखाता हूं, ठीक है। ये आ गया निफ्टी का चार्ट, सेम एग्जैक्ट सेम है, ठीक है। डाउ का देखें जरा, यूएस 30, अ, उसका सिंबल है, ठीक है, देखिएगा डाउ जोन्स को देखिएगा, ठीक है, किस तरीके से देखिए, जब ये एक शार्प मूवमेंट के बाद एक फॉल आया तो ऑलमोस्ट 20% का फॉल आया था, ठीक है। उसके बाद अभी फॉल आया 40% का फॉल आया, बट 40% के फॉल के बाद जब वो रिकवर करा भाई तो बहुत बढ़िया तरीके से रिकवर करा है, ठीक है, आप देख पा रहे हैं। और अभी इसने ब्रेकआउट दिया है, as you can see it here, अभी इसने एक ब्रेकआउट दिया है, और ब्रेकआउट किस चीज का दिया है, कप एंड हैंडल का ब्रेकआउट दिया है। आप देखिएगा, ठीक है, ये देखिए, ये एक कप एंड ये एक हैंडल, उसका ब्रेकआउट दिया है, अपने हाइस पे ट्रेड कर रहा है। अब आप ब्रेकआउट पे एक स्टॉक को बोलोगे कि यार यहां से करेक्शन स्टार्ट हो सकता है, तो ये बेवकूफी वाली बात होती है, ठीक है। तो यहां पर कुछ भी ऐसा नहीं है, जब करेक्शन का टाइम आएगा आपको अपने आप पता चल जाएगा, वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है। निफ्टी के चार्ट्स पे चलते हैं, मैं आपको बता देता हूं आपको कब सेल करना है और कब बाय करना है, सारी चीजें छोड़ते हैं, आइए अपने डेली चार्ट्स पे, उसके बाद पंद्रह, पंद्रह मिनट के चार्ट्स पे ही आपको मैं क्लैरिफाई कर देता हूं, ठीक है। हम 15 मिनट के चार्ट्स पे चलते हैं, यस, ठीक है, 15 मिनट के चार्ट्स पे आ गए। मेरी कल की वीडियो अगर आप लोगों को पता होगी, मैंने सिर्फ कल की वीडियो पे निफ्टी पे आप लोगों को दो लाइनें बताई थी, और पहले से ही आप लोगों को मैंने ये दो लाइनें बता दी थी, ठीक है। एक सेकेंड वेट करिए, यस, ये दो लाइनें मैंने आप लोगों को बनाई थी, सिर्फ ये दो लाइनें, और इसके पीछे का मैंने आपको बोला था लॉजिक मैं आपको आने वाले टाइम पे बताऊंगा कि ये दो लाइनें मैंने क्यों बनाई थी, वो लॉजिक पे आ जाते हैं, ठीक है। इन दो लॉजिक पे आते हैं एंड अपनी बात करते हैं। पांच मिनट की मुश्किल से और वीडियो बची है, बस पांच मिनट और देख लीजिए, ठीक है। या हम लोग यहां से स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल इस लेवल से रैली आना स्टार्ट हुई है छब्बीस नवंबर से, ठीक है। हम लोग छब्बीस नवंबर से बात कर रहे हैं, हमें ज्यादा पीछे जाने की जरूरत नहीं है। सिर्फ साइकोलॉजी को समझना, ठीक है। मैंने आप लोगों को बहुत बार कहा है कि mind psychology, trading psychology, human psychology, emotional psychology से पहले आपको स्टॉक की साइकोलॉजी को समझना है, बिकॉज अगर आप स्टॉक की साइकोलॉजी को समझ जाएंगे तो आपको ट्रेड करने के बारे में पता चल जाएगा, ठीक है। सो देखिए आते हैं यहाँ पे, ठीक है, इस लेवल से स्टार्ट हुई, इस लेवल से हम लोगों ने क्या देखा, एक अच्छा खासा एक बाइंग आई, ठीक है। माइक को थोड़ा पीछे कर देते हैं, आवाज थोड़ी वो हो रही होगी, ठीक है। आ, हमने देखा इस लेवल से एक बहुत अच्छी खासी बाइंग आई, उसके बाद हम लोगों ने एक छोटा सा फॉल देखा। फॉल कितने परसेंट आया? फॉल आया ऑलमोस्ट थर्टी एट परसेंट। ये देख रहे हैं थर्टी एट परसेंट तक का फॉल आया। एक नोट देखिए, ध्यान से सुनते रहिएगा, ये वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसने फॉल करा कितना, थर्टी एट पॉइंट टू परसेंट का, ठीक है। थर्टी एट परसेंट से फॉल करा, उसके बाद एक नया हाई बनाया। तो ये हमारे लिए क्या करेक्शन, ये हमारे लिए क्या क्रैश हुआ? आप इसे मान के चलो ये मंथली चार्ट्स है, ठीक है। तो इतनी बड़ी मूवमेंट के बाद यहां तक आया, क्या ये क्रैश मानोगे, करेक्शन मानोगे? नहीं मानोगे। इसे हम लोग नाम देंगे retracement. सुनिए ध्यान से, retracement, ठीक है। कोई बात नहीं, उसके बाद नया हाई बना चुका है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के बाद इस लेवल से एक दोबारा बाइंग आई और फिर एक फॉल आई। तो ये कितनी फॉल आई? ये एक बाइंग आई एंड ये एक वो आया। सो इस पे जो एक retracement आई है वो आई है सिक्सटी वन पॉइंट एट परसेंट की। कहां तक की? सिक्सटी वन पॉइंट एट परसेंट तक की, ठीक है। उसके बाद इसने एक शार्प मूवमेंट दिखाई और एक अच्छी खासी बाइंग आई, ठीक है। दो लेवल्स आप लोगों को पता चल गए होंगे, दो लेवल्स थर्टी एट पॉइंट टू परसेंट एंड सिक्सटी वन पॉइंट एट परसेंट, ठीक है। इन दो लेवल को ध्यान से रिमेंबर रखिए, अभी ये आने वाले, अभी प्रेजेंट, अभी आपके काम आने वाली है, देखिएगा, ठीक है। दो चीजें पता चल गई, फिर एक बाइंग आई, फिर एक छोटा सा करेक्शन आया, retracement आया। सॉरी मैं भी करेक्शन बार बार बोल रहा हूं अब, ठीक है। अब इस पे दोबारा एक करेक्शन, retracement आया। जब एक retracement आया, कहां तक आया? थर्टी एट परसेंट तक आया। ध्यान से देखिएगा इस चीज को, कोई बात नहीं, हमें पता चल गया, एक चीज तो पता चल गई है, बाइंग आती है, बाइंग आने के बाद एक छोटा सा रिट्रेस करता है और रिट्रेस करता है 38 तक तो करता ही है। जब 38 को ब्रेक करे तो 61 तक जा सकता है, ठीक है। हाँ या ना कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा अगर आपको पसंद आ रही हो। 38 तक तो जाता ही जाता है, उसको ब्रेक करे तो 61 जाता है, 61 से नीचे नहीं जाता, ठीक है। आगे बढ़िए, आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। इसके बाद ये एक बाइंग आई और ये करेक्शन आया, retracement आया, सॉरी, ठीक है। ये कहां तक आया? ये एग्जैक्ट आया 38% तक retracement, 38% तक retracement आया। उसके बाद हम लोगों ने एक नया हाई देखा। आर यू अंडरस्टैंडिंग? नया हाई देखा। अब बात करते हैं परसों की, परसों की बात करेंगे। ये वाला जो एक Fall आया, ठीक है, एक सेकंड रुकिए बस, ये, ये वाला जो Fall आया ये आया टेंथ ऑफ दिसंबर को। मैं क्या करता हूं, एक सेकेंड मैं इसको हटा देता हूं, जस्ट वेट अ सेकेंड, ठीक है। एंड इसको मैं बहुत ज़्यादा ही डार्क करता हूं एंड इसको मैं ग्रे ले लेता हूं। हम यहाँ आ गए। मार्केट अभी इस लेवल पे ट्रेड कर रही है, ठीक है, इस लेवल पे 9 तारीख है, 9 तारीख को इस लेवल पे ट्रेड कर रही है। मार्केट ने एक नया हाई बना दिया, इस लेवल से अब शेयर नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है तो क्या पॉसिबल चांसेस है, कहां तक नीचे आ सकता है? ये क्या retracement करेगा या करेक्शन करेगा या Crash? करेक्शन Crash एक ही समझ लीजिए, Crash करेगा ये स्टॉक यहां से या रिट्रेस करेगा? रिट्रेस करेगा। कितना परसेंट कर सकता है रिट्रेस? मैंने आप लोगों को दो retracement लेवल बताए थे पीछे से, 38.2%, और अगर 38.2 को ब्रेक करता है तो कहां पे 61.8% तक, ठीक है, 61.8% तक। ये दो लेवल्स बता दिए। मतलब जब प्रीवियसली जब एक चीज को फॉलो कर रहा है तो क्या आज भी उस चीज को फॉलो करेगा ना? हाँ करेगा भाई, ऑफ कोर्स फॉलो करेगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूं, मैं फिबोनाची का दोबारा यूज करता हूं, ये लेवल बना देता हूं, ये रहा, ठीक है, ये लेवल मैंने बना दिया। अब इस लेवल, एक सेकंड, या ये लेवल मैं बना चुका, हाँ, इस लेवल पे 38 कहां पर आ रहा है? जब गिरेगा तो कहां तक गिर सकता है? 38 आ रहा है, ये लेवल, एक ट्रेंड लाइन मैंने बना दी 38 पे ही है कि यहां तक तो आएगा ही आएगा, ठीक है, 100% यहां पर आएगा। अगर ये ब्रेक करता है तो कहां तक जाएगा? ये रहा 61%, यहां तक आएगा, पॉइंट को समझ गए? जो मैंने प्रीवियसली में आपको यहां पर इतनी देर से स्टडी करके बता रहा हूं, वही चीज मैंने आगे भी एप्लीकेबल करी, ठीक है। एक चीज और देखिएगा, कोई भी अपने प्रीवियस लो को इसने ब्रेक करा, ऊपर की तरफ लो शिफ्ट हो रहे हैं, ठीक है, ऊपर की तरफ लो शिफ्ट हो रहे हैं, हाइस ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो हायर हाइस हायर लोज बना रहा है, तो trend is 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 still bullish. मैंने यही सारी चीजें करी, अब हटा देता हूं मैं इसे, इसको हटा देता हूं, इस बॉक्स को हटा देता हूं। क्या करा, इस लेवल पे आ जाओ, ठीक है। अगर आ, आ, मैं ये कहना चाहूंगा, जो भी जिन लोगों को भी अभी मैं दिसंबर में पढ़ा रहा हूं, ठीक है, आ, वो भी अगर ये वीडियोस देख रहे हैं तो प्लीज do comment below और बताएगा कि ये दो लाइंस मैंने आप लोगों को कैसे समझाई थी, इसी बेसिस पे समझाई थी। और ये करेक्शन आने वाले टाइम पे हम लोग मार्केट पे लाइव थे, जब ये ये Fall आ रहा था हम लोग मार्केट पे लाइव थे, if you all remember, and हम लोगों ने ये पूरी चीज को ऑब्जर्व करा था, ठीक है। प्लीज do comment कि सब लोगों को पता चले, ठीक है। अब आप देखिएगा, Fall आया, यहां तक ही Fall आया पहली कैंडल का, and what we saw exact यहां से जब इसने 38 को ब्रेक करा, कहां तक गया, 61 तक गया, ऊपर गया, ठीक है। इसी रेंज के अंदर ट्रेड करा, ब्रेकआउट दिया और अपना नया हाई बनाया। यह भी हम लोगों ने अभी पास्ट में स्टडी करी थी। 38 को ब्रेक करता है तो कहां तक आता है, 61 तक आता है, और 61 से एक नया हाई बनाता है। इसने नया हाई बनाया, हाँ बनाया भाई, ठीक है। दोबारा नीचे आया, दोबारा नीचे आने के बाद हमने क्या देखा, दोबारा नीचे आने के बाद हम लोगों ने देखा कि ये दोबारा अपने 61 को रिस्पेक्ट करा और ऊपर गया, ठीक है, दोबारा ऊपर गया। बट एक बात को ध्यान से समझिएगा, अब यहां पर जो सिनेरियो है वो बदल रहा है, ठीक है। अब यहां पर जो सिनेरियो वो बदल रहा है। पहले क्या था, हाई बनता था तो वो एक 38 का या 61 का retracement लेता था। इसने क्या करा, अप मूव करी, हाई भी बना लिया, नीचे आ गया, कहां तक, पूरा का पूरा 100% तक आ गया, ठीक है, पूरा ही Fall कर गया। वो अलग बात है कि इस लेवल से ये रिकवर भी कर गया, बट पूरा Fall आ गया। मतलब जो ये पास्ट में हो रहा था, जो ये पास्ट में ये जो चीजें हो रही थी, उसको फॉलो तो करा, यहां तक फॉलो करा, बस इस लेवल तक। मैं लाइन बना देता हूं आप लोगों के लिए, सिर्फ इस लेवल तक फॉलो करा ये, और थोड़ी डार्क कर देते हैं, ठीक है, आप लोगों के लिए। या इस लेवल तक बस फॉलो करा है, उसके बाद इसको यहां पर 38 या 61% retracement तक रुकना चाहिए था। ये पूरा 100% गया, उसके बाद रिकवर किया गया। हमें रिकवर से कोई मतलब नहीं है, बट सिनेरियो जो था, जो पास्ट में चला आ रहा था, वो चेंज हुआ है, ठीक है। जब चेंज हुआ है तो अब हमें क्या करना है, ये रेजिस्टेंस है भाई, ठीक है, ये अब इसके लिए रेजिस्टेंस बन चुका है, ये ये रेजिस्टेंस को जब तक ये ब्रेक नहीं करेगा ऊपर की तरफ, हम लोगों के लिए यहां पर बाय नहीं बनता है। जब तक ये नीचे इस रेंज के नीचे नहीं जाता है तब तक हमारे लिए सेल नहीं बनता है, because it create a double triple bottom type scenario, triple bottom type scenario बनाया है। ये बनाया है twelve thirteen thousand four hundred. So 13,400 is a very crucial level, 13,400 is a very crucial level and 13,570 is a very crucial level. ये एक रेंज है, इस रेंज के अंदर अभी मार्केट काम कर सकता है, ठीक है, इस पूरी रेंज के अंदर अभी मार्केट काम कर सकता है। तो जब रेंज के हायर साइड में ब्रेक होगा तो हम लोग कहेंगे कि जो पी-, पीछे से चला आ रहा था वो अभी भी चला आ रहा है, क्योंकि एक हाई को ब्रेक करा है। बट अगर लो को ब्रेक कर गया तो तब भी मैं बता देता हूं क्या होगा, ठीक है। तब वीडियोस पे ये प्लीज कमेंट मत करने लग जाना, अब तो करेक्शन आ गया, आपने बोला नहीं आएगा, ये करेक्शन नहीं होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल स्टॉक नीचे आया, इसको ब्रेक कर गया, ब्रेक करने के बाद हम लोग क्या देखते हैं, हम लोग ना सेल बनाएंगे ना बाय बनाएंगे। सेल कर सकते हैं, इंट्राडे में सेल कर सकते हैं, I am not saying about positional sell, ठीक है, सेल नहीं बनाएंगे जब तक ये अभी क्या कर रहा है इतने टाइम से हायर हाई बना रहा है, हाइस के हाइस ऊपर शिफ्ट हो रहे हैं और लोज भी ऊपर शिफ्ट हो रहे हैं। जब तक ये लोअर लो लोअर हाई नहीं बनाएगा, जब तक जो इसके हाइज है वो नीचे की तरफ शिफ्ट नहीं होते और लोज भी नीचे की तरफ शिफ्ट नहीं होते, हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है। तो क्या होगा, जब ये नीचे आएगा अपने लो को ब्रेक करेगा, फिर ऊपर जाएगा, ऊपर जाने के बाद अपने हाई को ब्रेक नहीं कर पाया और दोबारा नीचे आता और अपने लो को ब्रेक करता है। ये जब तक पैटर्न नहीं बनता इस तरीके का पैटर्न, तब तक हम लोगों को इस पे सेल इनिशिएट नहीं करना है। निफ्टी और बैंक निफ्टी जो भी कह लो, हमें इस पे सेल इनिशिएट नहीं करना है। ये हमारा कंफर्मेशन है। मैंने आपको कहा है मार्केट बुलिश है, जब सेल में जाना हो तो मल्टीपल कंफर्मेशंस के लिए वेट करना। पहला कंफर्मेशन क्या था, यार ट्रिपल बॉटम ब्रेक हो रहा है। दूसरा कंफर्मेशन क्या मिला कि यार 31, 38 और 61 तक आना चाहिए था, ये पूरा नीचे आ गया, दो कंफर्मेशन मिल गए। तीसरा कंफर्मेशन भी ले लो भाई कि जब तक ये इस तरीके का एक जिगजैग पैटर्न नहीं बनता तब तक हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे सेल साइड में, ठीक है। तो मैंने होपफुली आप लोगों को बहुत अच्छे से सिखाया होगा, समझाया होगा कि जब सिनेरियो बने तब ट्रेड करा जाता है। जब तक सेलिंग नहीं आ रही है, जब तक शॉर्ट के लिए आ नहीं आ रहा, retracement नहीं आ रहा, तब तक आप बाय रहो भाई। जब आएगा तब की तब देखना, ठीक है, तब अपनी सारे होल्डिंग्स हटा देना अगर आपका मन करे, आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। एक बार बैंक निफ्टी का चार्ट रिलायंस का दिखाऊं, सारी चीजें क्लेरिफाई हो जाएंगी एक सेकंड में आपकी, ठीक है। सारी की सारी चीजें आपकी मैं अभी के अभी क्लेरिफाई कर दूंगा। अभी रिलायंस के चार्ट्स पे, मंथली चार्ट्स पे आ जाता हूं मैं।
या इधर देख लीजिए, इस लेवल से एक Fall आया था अराउंड 1600 से, कहां तक? 800 तक। ऑलमोस्ट हम लोगों ने देखा 80 पॉइंट्स, 80% का एक करेक्शन आया अपने टॉप से, ठीक है। उसके बाद इसने वी शेप रिकवरी बनाई इस लेवल पे, इस लेवल पे एक वी शेप रिकवरी करी। इसने वी शेप रिकवरी करने के बाद ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद एक चीज जरा देखना, कितना बड़ा ब्रेकआउट था ये, ये हाई था, ये Fall था, ठीक है। इसको अगर मैं ऊपर पुट करूं ब्रेकआउट के बाद एग्जैक्ट वहां तक गया और वहां से हम लोगों ने एक फिर Fall देखे, मतलब जितनी वी शेप थी उतना तक रिकवर करा है एंड उसके बाद हम लोग देख रहे हैं गाइस Fall आ रहा है। सो आप देख सकते हैं कि V shape is a very strong pattern, जब ब्रेकआउट देता है तो हायर लेवल्स पे देता है, ठीक है। और उसके बाद अभी भी एक बात को ध्यान से सुनेगा, अपने हाई से ये तेईस सौ चौबीस सौ रुपए से दो हजार आ चुका है, दो हजार भी छोड़िए अठारह सौ पचास तक जा चुका है। तो ये इसके लिए Crash नहीं हुआ। अभी आप देखिएगा ये एक बाइंग आई इस लेवल से और ये इसका टॉप था, तो अभी तक ये 38% तक भी नहीं आया है, ठीक है, जो कि इसका अठारह सौ रुपए का लेवल है और 50% लेवल हुआ सोलह सौ रुपए का। ये इसके लिए अभी तक करेक्शन नहीं है, ये retracement है, ये बाय करने के मौके हैं, ठीक है। इतनी बड़ी मूवमेंट के बाद कितना बड़ा मूवमेंट दिया एक बार चेक करें जरा, ठीक है, पता तो चले कितनी बड़ी मूवमेंट आई है इसके अंदर। इस लेवल से बाइंग आई है, ओहो, मतलब एक रुपए का जब शेयर एक सौ सत्तर हो जाए और वो वहां से गिर के एक सौ रुपए आ जाए तो क्या बोलोगे? ये शेयर को छोड़ना चाहिए कि इस लेवल पे बाय करना चाहिए? बाय करना चाहिए। एक रुपए से एक सौ सत्तर रुपए हो चुका है रिलायंस, मतलब यहां से इस लेवल से इसने एक सौ सत्तर परसेंट का return दिया है, एक सौ सत्तर परसेंट का return. वहां से भाई ये नीचे नहीं गिरेगा तो क्या करेगा, ठीक है। थोड़ा तो भाई उसे भी सांस लेने का मौका दो। जब भी एक फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट आता है तो क्या होता है उसमें, एक बहुत तेजी से अपमूव आती है, फिर पॉज लेता ही नहीं लेता है, उसके बाद ही तो ब्रेकआउट देता है। तो पॉज तो लेने दो मेरे भाई इन सब चीजों को। तो इस पे करेक्शन और Crash का नाम मत डालना, मार्केट बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। बजट आ रहा है, बजट से पहले भी हम लोग रैली देखते हैं मार्केट में, बजट के बाद ही एक छोटा मोटा हम लोग देखते हैं कि Fall आता है, ठीक है। जब तक बजट है तमीज में रहो। मैं कह रहा हूं मार्केट अगर सात सौ पॉइंट भी नीचे गिरती है ना, बैंक निफ-, निफ्टी, सॉरी निफ्टी अगर सात सौ पॉइंट करती है, मैं करेक्शन का नाम नहीं दूंगा, ना मैं उस Crash का नाम दूंगा, मैं बोलूंगा भाई बहुत ज्यादा ऊपर जा चुका है, थोड़ी सी सांस लेने दो उसे, ठीक है। Retracement, सो गाइस होप आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी एंड बहुत क्लियर वे में मैंने आप लोगों को सब कुछ समझा दिया होगा। बस एंड करते हैं। वीडियो थोड़ी लंबी है बट मज़ेदार है। अपने गाइस अपने गाइस दोस्तों के साथ, रिलेटिव्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। एंड इस वीडियो को सबको दिखाइए कि उन लोगों को पता चले कि वो जहाँ जहाँ पर वीडियोस देख रहे हैं उन पे ज़्यादा भरोसा नहीं करा जाते जब तक आपके सामने एक रियलिस्टिक चीज़ ना रखी जाए। सारी चीज़ों के साथ एक्सप्लेन करा है, अब यहीं पर ही फोकस रखेगा। Good bye guys.